राधे राधे, अर्चना गर्ग की रसोई में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएँगे हरे मटर के दाने की रोटी, जो बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट होता है खाने में और हेल्दी भी है मटर के दाने की रोटी। तो हम अब बनाना शुरू करते हैं। हम हरे मटर को निकाल लिए हैं दाने को और हरी मिर्च दो ठो कट कर लिए हैं, शिमला मिर्च कट कर लिए हैं, अदरक थोड़ी सी घीस लिए हैं, क्रश कर लिए हैं और धनिया पत्ता भी। तो आटा हम ले लिए हैं एक कप, उसमें अजवाइन क्रश करके डाल दिए हैं, थोड़ी सी जीरा डाल दी है एक चम्मच और स्वाद अनुसार नमक। और इसमें धनिया पत्ता जो हम कट कर लिए थे बारीक, उसको डाले हैं, हरी मिर्च, अदरक और शिमला मिर्च को हम बारीक कट कर लिए थे। तो ये सबको हम अच्छी तरह से मिलाकर बैटर बना लेंगे। थोड़ा सा पानी डालकर एक कप के लगभग पानी डालेंगे हम और अच्छे से मिला लेंगे। इसको इस तरह से मिला लेना है। अब हम जो मटर है, मटर के दाने को अभी नहीं डाल रहे हैं, इसमें हम थोड़ा सा उबाल आने देंगे। ये सस्पेन में हम डालकर इसको गैस पे चढ़ा लेंगे और एक मिनट तक पकने देंगे मटर को। एक मिनट में पक जाएगा मेरा, ज़्यादा भी नहीं पकना है। तो इसको थोड़ा सा हम उबाल लेंगे। देखिए मेरा उबल चुका है। अब इसको हम छान लेंगे, छान कर और इसमें अब हम मिला लेंगे इस तरह से, क्योंकि उबाल कर बना लेने से मटर कच्चा नहीं रहता है, अच्छी तरह से पक जाता है, इसलिए हमने उबाल कर इसमें डाले हैं। तो आप उबाल कर ही डालिएगा। अब मेरा अच्छी तरह से बैटर तैयार हो चुका है। अब हम गैस ऑन करेंगे और गैस पे तवा को चढ़ा लेंगे। मेरा तवा अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। इसको बहुत अच्छी तरह से गर्म होने देना है। तेल अच्छी तरह से तवा में लगा लेना है और नहीं तो मेरा रोटी चिपक जाएगा।
तो इस तरह से अच्छी तरह से हम तवे को इस तरह से चलाकर, इस तरह से घुमाकर तेल को अच्छी तरह से तवे में लगा लेंगे, ताकि मेरा रोटी चिपके ना, और नहीं तो चिपक जाएगा तो मेरा रोटी जल जाएगा। तो इसलिए पूरी तरह से मिला लें। अब हम कलछुल से इस तरह से डाल लेंगे और इस तरह से ज़्यादा मोटा ना ज़्यादा पतला इस तरह से हम चलाकर फैलाकर बना लेंगे। खाने में बहुत ही टेस्टी ये रोटी लगती है, सभी को बहुत पसंद है। अब इसको हम मीडियम फ्लेम पर एकदम सिकने देंगे अच्छी तरह से, और नहीं तो कच्चा रह जाएगा। इसलिए इसको मीडियम फ्लेम तक दो मिनट तक अच्छे से सेकने देंगे। इसमें ऊपर से जब मेरा सीख जाएगा तो तेल लगा लेंगे इस तरह से। और इसको हम अब दूसरे साइड भी पलट लेंगे। देखिए कितना अच्छा मेरा रोटी सीख गया है। अगर यदि हमारी यह रेसिपी पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि यह रोटी मेरा कैसा बना है। आप ऐसे भी खा सकते हैं और चटनी के साथ भी या सब्ज़ी के साथ, आलू गोभी टमाटर की सब्ज़ी हो या कुछ भी के सब्ज़ी आप बना सकते हैं, बच्चे को टिफ़िन में दे सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में, आप ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा और मेरा पूरा वीडियो देखिएगा। इस तरह से मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।